Hello and welcome to our channel solo tales और आज की हमारी मूवी का नाम है circle of atonement. ये मूवी साल 2015 में रिलीज हुई एक Mystery Thriller movie है। तो चलिए शुरू करते हैं मूवी की बेसिक प्लॉट लाइन। तो मूवी की स्टार्टिंग में हम एक छोटी बच्ची एरी को देखती हैं जो अपनी मॉम जॉन के साथ अपना सिक्स बर्थडे सेलिब्रेट कर रही थी। तभी वहाँ एरी से मिलने एरी का फादर पार्क आ जाता है। पार्क का क्रिमिनल रिकॉर्ड रह चुका था और पार्क आज ही के दिन जेल से सजा काट कर बाहर आया था अपनी बेटी एरी को उसका बर्थडे प्रेजेंट देने। लेकिन एरी की मॉम जॉन पार्क को अंदर नहीं आने देती। जॉन कहती है, मैं तुम्हें डिवोर्स दे चुकी हूँ, अब तुम्हारा मेरी बच्ची से कोई रिश्ता नहीं रहा, चले जाओ यहाँ से वरना मैं पुलिस को बुला लूंगी। पार्क कहता है, मुझे बस एक बार एरी से मिलकर उसे उसका गिफ्ट देना है। लेकिन जॉन पार्क की एक ना सुनते हुए उसे घर से जबरदस्ती बाहर निकाल देती है। पार्क को जेल से निकलते ही कैब ड्राइवर की नौकरी मिल गई थी, लेकिन पार्क इतना फ्रस्ट्रेशन में था कि वो अपनी सारी परेशानी अपने कस्टमर्स को बताता था। इसी बात पर एक लेडी कस्टमर पार्क से चिढ़ जाती है और पैसे उसके मुंह पर मारकर कैब से निकल जाती है। वहीं पार्क उस लेडी को अजीब तरह से देखने लगता है। इसी के पैरेलल में हम एक कपल कैंग और मिस्सी की स्टोरी देखते हैं। यहाँ मिस्सी कैंग को सुबह सुबह देखे हुए अपने एक सपने के बारे में बताती है, लेकिन कैंग का इस पर कोई इंटरेस्ट नहीं था। इसे देख मिस्सी को काफी बुरा फील होता है और वो कैंग से झगड़ा करके उसे वहीं उसी जगह उतारने कहती है। हालांकि कैंग बोलता है, रास्ता काफी सुनसान है, तुम्हारा यहाँ उतरना खतरे से खाली नहीं। लेकिन मिस्सी अपनी जिद में अड़ जाती है और फिर कैंग को मजबूरन गाड़ी रोककर मिस्सी को बाहर उतारना पड़ता है। इधर कैंग को लगता है कि मिस्सी का जब दिमाग ठंडा हो जाएगा तब वो खुद ही वापस आ जाएगी, इसलिए कैंग भी गाड़ी लेकर मिस्सी को क्रॉस करते हुए वहां से चला जाता है। इसे देख मिस्सी फैसला करती है कि वो वापस कैंग के पास बिल्कुल नहीं जाएगी। अब सुबह से रात हो जाती है और मिस्सी को अपनी गलती का एहसास होने लगता है, इसलिए मिस्सी अपने बॉयफ्रेंड कैंग को कॉल लगाने की कोशिश करती है, पर उतने में ही मिस्सी के पीछे पार्क की टैक्सी आकर रुकती है और ये सीन यहीं कट होता है। दूसरी तरफ मिस्सी का बॉयफ्रेंड कैंग मिस्सी को ढूंढते हुए उसी रोड में पहुंचता है, पर अब मिस्सी उसे कहीं नहीं दिखती। दरअसल पार्क ने मिस्सी को अगवा करके अपने कैबिन में बांध रखा था ताकि मिस्सी के परिवार वालों से फिरौती के पैसे ऐंठ सके। आगे जब पार्क अपने कैबिन में वापस लौटता है तब उसे मिस्सी कहीं नहीं दिखती, क्योंकि मिस्सी भागते हुए किसी तरह बाहर आ चुकी थी, पर रोड तक पहुंचने से पहले ही पार्क मिस्सी को दोबारा पकड़ लेता है। पार्क को देखकर ऐसा लग रहा था कि वो मिस्सी को मार डालेगा। वहीं इधर मिस्सी पार्क से उसकी जान की भीख मांग रही थी। तभी हम मिस्सी के चिल्लाने की आवाज सुनते हैं और इसी के साथ ये मूवी अगले दिन में शिफ्ट होती है। यहाँ पता लगता है कि मिस्सी का उस रात पार्क ने इतनी बुरे तरह मर्डर किया था कि उसका चेहरा पहचानने के लायक तक नहीं था। इधर मिस्सी का केस इंस्पेक्टर चोई को मिलता है। चोई सबसे पहले मिस्सी के बॉयफ्रेंड कैंग से इंटेरोगेशन करता है। चोई कहता है, हमें सीसीटीवी से पता लगा कि आखिरी बार तुम मिस्सी के साथ थे, उसे रास्ते के बीचों बीच तुमने ही छोड़ा था। क्या तुम्हें पता है मिस्सी मरने से पहले प्रेग्नेंट थी, उसके पेट में तुम्हारा बच्चा था। कैंग कहता है, हाँ, कुछ ही दिनों में हमारी शादी भी होने वाली थी, ये सब मेरी गलती है, मुझे मिस्सी को इस तरह अकेला नहीं छोड़ना चाहिए था। ऐसा कहकर कैंग रोने लगता है।
आगे कस्टडी से बाहर आते ही मिस्सी के माँ बाप कैंग पर बहुत गुस्सा करते हैं, क्योंकि सिर्फ एक झगड़े के कारण उसे मिस्सी को अकेले नहीं छोड़ना चाहिए था। खास करके मिस्सी की मॉम कैंग को थप्पड़ तक लगा देती है। फिर रात को हम एरी को सोता हुआ देखते हैं। तभी वहाँ पर एरी को देखने चुपके से उसका हत्यारा बाप पार्क आ जाता है। तभी वहाँ जॉन की भी नींद खुल जाती है और जॉन पार्क को यहाँ से भगाने लगती है। लेकिन इस बार पार्क न सिर्फ जॉन को रोकता है बल्कि उसे मारने और पीटने भी लगता है। वहीं ये सब देखकर एरी घबरा जाती है और इंस्पेक्टर चोई का नंबर डायल करती है। तभी वहाँ पर एरी को ये सब करते हुए पार्क देख लेता है। इसे देख पार्क एरी के पास जाता है, लेकिन उतने में ही वहाँ इंस्पेक्टर चोई पहुँच जाते हैं और पार्क पर गन तान लेती हैं। तभी पार्क कहता है, अगर तुम आगे बढ़े या फिर मुझे शूट करने की कोशिश की तो मैं अपनी ही बेटी को मार डालूंगा। इससे पहले भी मैं एक खून कर चुका हूँ और दूसरा खून करना मेरे लिए ज्यादा मुश्किल नहीं है। तब इसे सुन चोई अपनी गन पीछे कर लेता है और पार्क यही मौका देखकर भागने की कोशिश करता है, लेकिन चोई बाहर जाने से पहले ही पार्क को दोबारा गन पॉइंट में ले लेता है। इधर चोई किसी तरह पार्क को मार मार कर उसके हाथ से उसकी गन नीचे गिरा देता है और तभी ये गन एरी के हाथों लगती है। इसे देख उस कमरे के तीनों लोग यानी चोई, पार्क और एरी की मदर घबरा जाती हैं, क्योंकि एरी किसी को भी शूट कर सकती थी। तभी इधर गोली चलने की आवाज आती है और पूरा सीन ब्लैंक हो जाता है। अगली सुबह हम पुलिस स्टेशन देखती हैं। यहाँ एरी की गवाही लेने उसे भी बुलाया गया था। दूसरी तरफ इंस्पेक्टर चोई से उसका चीफ कहता है, पार्क इस बात को कबूलने के लिए तैयार नहीं है कि उसकी वाइफ का मर्डर उसी ने किया है। इसी के साथ पार्क की बेटी एरी को भी कुछ याद नहीं आ रहा, लेकिन इतनी बात तो पक्की है कि पार्क ने ही जंगल में मिली उस मासूम लड़की का मर्डर किया था। तभी अचानक से एरी कहीं लापता हो जाती है। तब एरी को ढूंढने चोई एरी के घर जाता है और तभी कबर्ड के अंदर उसे एरी डरी और सहमी हुई सी दिखती है। इसे देख चोई अपने डिपार्टमेंट में कॉल करके कहता है, सर एरी यहाँ भी नहीं है। तब एरी चोई के फेस पर अपना टॉय फेंक कर कहती है, मेरी मॉम मुझे नहीं मिल रही, क्या आपने उन्हें कहीं देखा है? तब इसे सुन चोई बगैर कुछ कहे एरी को हग करता है। फिर इस हादसे के बाद से ही चोई ने एरी को एक नई आइडेंटिटी देकर उसको अपने बच्चे की तरह पालना शुरू कर दिया था। अब इतना दिखाते ही मूवी 10 साल आगे बढ़ती है। अब तक कैंग किसी हाई स्कूल का टीचर बन चुका होता है। कैंग की क्लास में एरी भी पढ़ती थी। एरी लेट आने के लिए माफी मांगकर अपनी सीट में बैठ जाती है। आज के दिन कैंग का स्कूल में पहला दिन था, इसलिए कैंग सभी स्टूडेंट्स को अपना इंट्रोडक्शन देता है। कैंग का क्लास में पढ़ाते वक्त एरी पर खास ध्यान था। एरी को देखते ही कैंग को कुछ याद आने लगता है। आगे ऐसे ही कई दिन बीत जाती हैं और तभी अचानक एक दिन जब एरी बाहर की तरफ देख रही होती है, इधर कैंग को एरी का चेहरा ध्यान से देखने पर उसके चेहरे में अपनी गर्लफ्रेंड के किलर पार्क का चेहरा दिखता है, क्योंकि एरी पार्क की ही बायोलॉजिकल बेटी थी। ये सब देखते ही कैंग क्लास के बच्चों के बीच एरी का गला दबाने लगता है, पर सही मौके पर कैंग दोबारा होश में आ जाता है और एरी की गर्दन से अपने हाथ वापस खींच लेता है। इस हादसे के बाद भी एरी टीचर कैंग के पुलिस से कंप्लेन नहीं करती, जिस पर कैंग एरी का शुक्रिया करता है। लेकिन एरी कहती है, आपको शुक्रिया कहने की कोई जरूरत नहीं, इसके बदले क्या आप मेरे होम ट्यूटर बनेंगे?
आगे रात के समय एरी पार्क में अपने फादर चोई को देखती है। चोई शराब पीकर टले हुए पड़े थे, इसलिए एरी चोई को खींचते हुए किसी तरह पास के होटल वाले कमरे में ले आती है। एरी यहाँ से होटल के दूसरे कमरे में जा रही थी, लेकिन चोई एरी को रोक लेता है और अपने पास बुलाकर कहता है, मैं तुम्हारे साथ ज्यादा टाइम नहीं बिताता, लेकिन मुझे पता है कि तुमने किसी नए होम ट्यूटर को हायर किया है। सुनने में ये भी आया है कि वो ट्यूटर बहुत जवान और हैंडसम है, कहीं उसका और तुम्हारा कोई चक्कर तो नहीं चल रहा? एरी कहती है, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन मेरा वो होम ट्यूटर मुझे कोई साइको लगता है। हालांकि उसने आज तक मेरे साथ कुछ गलत नहीं किया, लेकिन उसकी लाइफ का एक डार्क सीक्रेट है जिसे उसने आज तक किसी को नहीं बताया। यहाँ एरी की बात खत्म होने से पहले ही चोई गहरी नींद में चला जाता है। आगे चोई को अच्छे से सुलाकर एरी चोई की गन चोई के फेस पर तान लेती है। एरी को देख के लग रहा था कि वो चोई को मार डालेगी, लेकिन वो ऐसा कुछ नहीं कर पाती। अब एरी अपने ही डैड को क्यों मारना चाहती थी, ये हमें एंड में पता लगेगा। अगले दिन हम कैंग को उसकी गर्लफ्रेंड के पेरेंट्स के साथ हाइकिंग में देखते हैं। इधर लड़की का फादर कहता है, तुम्हें मिस्सी के गम से मूव ऑन करके किसी लड़की से शादी कर लेनी चाहिए। हम दोनों को देखो, हम भी मिस्सी के गम से उभर चुके हैं और अभी तुम काफी यंग हो और तुम्हारी मिस्सी से शादी तक नहीं हुई थी। तुम किसी भी लड़की से शादी करके अपना घर बसा सकती हो। तो इसे सुन चोई के अंदर का गिल्ट कुछ हद तक कम हो जाता है और इसलिए चोई उनके सामने रोने लगता है। वहीं पार्लर में हम एरी को देखते हैं। एरी अपने बॉयफ्रेंड यून से मिलने आई थी। यून एरी को फिल्म दिखाने ले जाता है। आगे इंटरवल के समय जब ये दोनों लंच कर रही होती हैं, तभी वहाँ टीवी में किसी कैदी की न्यूज आती है। ये कैदी और कोई नहीं बल्कि पार्क था। पार्क को मिस्सी का ब्रूटली मर्डर करने के चक्कर में सजाए मौत हुई थी और आज इतने सालों बाद पार्क को सूली में लटकाने की डेट फाइनल की जा चुकी है, यानी पार्क बहुत जल्द मर जाएगा। इस न्यूज को देखकर एरी को बहुत गम होता है। वहीं दूसरे टीवी से एरी का टीचर कैंग भी ये न्यूज देख लेता है। न्यूज देखकर कैंग सीधा इंस्पेक्टर चोई को कॉल करता है और चोई को एरी की पढ़ाई के बारे में डिस्कस करने रेस्टोरेंट बुलाता है। आगे चोई रेस्टोरेंट आकर कैंग से कहता है, तो आप एरी के नए ट्यूटर हैं, वैसे एरी पढ़ाई में कैसा कर रही है? कैंग कहता है, मेरा चेहरा देखिए, क्या आपको याद है कि मैं कौन हूँ? तो इसे सुन चोई को कुछ याद आने लगता है। आगे रेस्टोरेंट से सभी कस्टमर के जाने के बाद कैंग चोई से कहता है, आखिरकार उस हत्यारे पार्क का फैसला आ गया, लेकिन क्या एरी जानती है वही पार्क उसका रियल फादर है? तो इसे सुन चोई कैंग का कॉलर घसीटते हुए कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये कहने की? अगर तुमने ऐसा कुछ एरी से कहा तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। कैंग कहता है, क्या तुम्हें ये डर सता रहा है कि मैं पार्क का बदला लेने के लिए एरी का मर्डर कर दूंगा? चोई कहता है, एरी निर्दोष है, उसका उसके फादर के गुनाह में कोई हाथ नहीं। तब कैंग टेबल पलट कर कहता है, मेरी गर्लफ्रेंड मिस्सी भी निर्दोष थी, उसने किसी का क्या बिगाड़ा था? चोई कहता है, मैं तुमसे पहले भी कह चुका हूँ, अगर तुम मिस्सी को रास्ते में अकेला नहीं छोड़ते तो उसके साथ यह हादसा कभी नहीं होता।
इसे सुन कैंग गुस्से में चोई को धक्का देता है। फिर इसके बाद ये दोनों लगातार एक घंटे तक शराब पीकर रेस्टोरेंट में लड़ते रहते हैं। आगे गुस्सा ठंडा होने पर ये दोनों सिगरेट पीते हुए शांति से बात करती हैं। कैंग कहता है, मैं इतने सालों तक बदले की आग में तड़प रहा था, मैं किलर को भी वैसे ही मौत देना चाहता था जैसा किलर ने मेरी मिस्सी को दिया था। चोई कहता है, तुम्हारे केस को न्याय मिल चुका है, पार्क को जल्द ही सूली पर लटका दिया जाएगा, अब कोई फायदा नहीं। तो इसे सुन कैंग वही मामला सुलझा कर वहाँ से चला जाता है। अगली सुबह चोई से मिलने उसके ऑफिस में रिपोर्टर जून आती है। जून चोई से कहती है, क्रिमिनल पार्क ने जेल में भी कभी किसी से हादसे वाली उस रात का जिक्र नहीं किया। साथ ही हादसे के अगले दिन ही पार्क की बेटी भी गायब हो गई। कोई नहीं जानता कि पार्क ने अपनी वाइफ को मारा था या नहीं। वैसे उस रात पार्क के घर में आप भी मौजूद थे, आप इस केस के विटनेस क्यों नहीं बन जाती? चोई कहता है, ये केस कब का सॉल्व हो चुका है, प्लीज इसमें मुझे इन्वॉल्व करने की कोशिश मत करो। जून कहती है, वैसे पार्क की बेटी अब तक जवान और खूबसूरत हो चुकी होगी। अजीब बात यह है कि आपकी बेटी भी इस वक्त ही पार्क की ही बेटी की उम्र की है। तो इसे सुन चोई अचानक से जून पर गुस्सा करता है और वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ मिस्सी के दोनों पेरेंट्स को जेल बुलाया जाता है और उन दोनों के हस्ताक्षर विक्टिम के गार्डियन के तौर पर लिए जाती हैं। दरअसल ये फांसी देने से पहले की फॉर्मेलिटी होती है। इसके बाद मिस्सी के पेरेंट्स पुलिस स्टेशन से चले जाते हैं। तभी रास्ते के बीच मिस्सी के फादर जैंग को उसकी वाइफ किम का पर्स चेक करने पर पॉइजन की दवाई मिलती है। इसे जैंग जल्दी छिपा लेता है, लेकिन किम ने सब पहले ही देख लिया था। किम पास आकर कहती है, मुझे माफ कर दीजिए, मैंने आपसे झूठ बोला था, मुझे आज तक मेरी बच्ची मिस्सी की मौत का गम सताता है। जैंग कहता है, मुझे भी माफ कर दो, मैंने भी तुमसे झूठ बोला था, लेकिन मैं भी मिस्सी के गम से मूव ऑन नहीं कर पाया हूँ। जब भी मैं मिस्सी के बारे में याद करता हूँ तो मेरे सामने उस दरिंदे पार्क का चेहरा आ जाता है। किम कहती है, उस पार्क को सिर्फ एक फांसी से लटकाकर मार दिया जाएगा, उसे कभी वो दर्द फील नहीं होगा जो मेरी बेटी ने मरने से पहले सहा था। ऐसी दुनिया में मैं जीना नहीं चाहती। जैंग कहता है, प्लीज मुझे अकेला मत छोड़ो, मैं भी तुम्हारे साथ मरने को तैयार हूँ। किम कहती है, मरने से पहले क्यों ना हम आखिरी बार साथ में डांस करें। ऐसा कहकर ये दोनों जहर पीकर डांस करने लगती हैं। आगे कैंग को उन दोनों की बॉडी देखने मॉर्चुरी बुलाया जाता है। कैंग मिस्सी के बाद उन्हीं दोनों को अपनी फैमिली का हिस्सा मानता था, बट अब वह दोनों भी कैंग का साथ छोड़कर जा चुकी थी। इसे देख कैंग के बदले की आग फिर से भड़क उठती है और अब कैंग डिसाइड करता है कि वो चोई और एरी का सच सबके सामने लाकर रहेगा। अगले ही दिन चोई जब नया आर्टिकल देखता है तो उसे आर्टिकल के फ्रंट पेज में ही लिखा दिखता है कि एरी का रियल फादर चोई नहीं बल्कि वही हत्यारा पार्क है। इसे देख चोई अपना फोन निकालकर एरी को कॉल करता है। दूसरी तरफ एरी से उसका बॉयफ्रेंड यून रूठा हुआ था। एरी जब रूठने का कारण पूछती है तब यून उसे अपने फोन में वही आर्टिकल दिखाता है। इस ब्लॉग को देखकर एरी शॉक हो जाती है। वहीं यून एरी के साथ अपना रिलेशन हमेशा के लिए खत्म करके चला जाता है क्योंकि हैरी एक हत्यारे की बेटी थी। एरी कहती है, हाँ मेरे फादर किलर थे, बट इसका मतलब ये नहीं कि मैं भी किलर हूँ। ऐसा कहकर एरी वहाँ से चली जाती है। हालांकि एरी को चोई का कॉल बार बार आता है, लेकिन एरी कॉल काट देती है। एरी को लग रहा था कि उसी के फादर ने ये खबर प्रिंट करवाई थी।
अब एरी सीधा अपनी टीचर कैंग से मिलती है और उससे कहती है, सच्चाई जानने के बाद क्या आप भी मुझसे रिश्ता तोड़ने वाले हैं? तब कैंग कुछ ना कहते हुए एरी को कमरे के अंदर बुलाता है। कमरे में एरी कैंग को बताती है, मैं अपने फादर इंस्पेक्टर चोई को बचपन से ही मारना चाहती थी क्योंकि उसने मेरी मॉम को मारा था। ऐसा कहते ही मूवी वापस से उस वक्त में शिफ्ट होती है जब एरी ने गन पॉइंट किया हुआ था। यहाँ एरी का फादर पार्क एकदम से चोई पर हमला करके एरी के हाथ से उसकी गन छीन लेता है और वहीं एरी की मॉम जुआन एरी को जोर से पकड़ लेती है ताकि एरी को कुछ ना हो। इस दौरान चोई और पार्क गन छीनने के लिए एक दूसरे से लड़ रही थी, तभी अंत में वो गन चोई के हाथ लग जाती है। पार्क कहता है, अब तुम मुझे पुलिस के हवाले कर दोगे ना? चोई कहता है, तुम जैसा घटिया इंसान सिर्फ मरना डिजर्व करता है, इसलिए अब मरो। ऐसा कहकर चोई गोली फायर कर देता है, पर ये गोली कैंग को लगने से पहले उसकी वाइफ खुद पर ले लेती है, जिससे वो वहीं मारी जाती है। इधर पार्क भी बेहोश हो जाता है। ये सब देखकर एरी रोने लगती है। एरी को उस वक्त बिल्कुल भी नहीं पता था कि उसकी मॉम मर चुकी है। एरी को बस ऐसा लग रहा था कि उसकी मॉम उससे बात नहीं कर रही। अब मूवी वापस से प्रेजेंट वाले चोई पर शिफ्ट होती है। चोई जल्दी से कैंग के अपार्टमेंट में पहुंचता है, लेकिन जब चोई कमरा खोलता है तब ये गलत अपार्टमेंट था। दूसरी तरफ कैंग एरी से कहता है, क्या तुम्हें आखिरी बार अपने बायोलॉजिकल फादर से मिलना है? आगे कैंग और एरी जेल में एरी के रियल फादर पार्क को देखने जाते हैं। यहाँ एरी के सामने ही पार्क को फांसी से लटकाकर मार दिया जाता है। वहीं ये सब देखकर एरी की नफरत चोई के प्रति और ज्यादा बढ़ जाती है। अब एरी किसी भी तरह से चोई को मारना चाहती थी और कैंग भी यही चाहता था। अगली सुबह चोई पुलिस स्टेशन जाता है तो उसे पता लगता है कि कल ही कैंग फांसी के वक्त एरी को यहाँ लेकर आया था। इसे सुन चोई वापस जाकर गाड़ी में बैठता है और सोचने की कोशिश करता है कि आखिर कैंग एरी को कहाँ ले जा सकता है। फिर हम कैंग को देखते हैं जो एरी को बेहोशी में जंगल की तरफ लेकर जा रहा था। यहाँ चोई भी थोड़ा दिमाग लगाकर उसी जंगल के रास्ते पहुंचता है, क्योंकि इसी जंगल के उस तरफ एरी का पुराना घर था और चोई को पता था कि कैंग एरी को अगवा करके वहीं लाया होगा जहां इस सब की शुरुआत हुई थी। तभी अचानक से वहां बेहोश एरी की आंखें खुलती हैं और एरी अपने सामने कैंग को देखती है। कैंग कहता है, आज जजमेंट का दिन है एरी, तुम्हें आज काफी बड़ा न्याय करना है। जब एरी उठकर देखती है तो कैंग ने यहाँ चोई को भी बंदी बनाकर रखा हुआ था। अब कैंग अपनी जेब से निकालकर एरी के हाथ में एक गन थमाता है और कहता है, इसी गन से इसने तुम्हारी मॉम को मारा था। तब एरी आगे बढ़ती है और चोई के मुंह का टेप हटाकर कहती है, तो आपने मुझे इसलिए अडॉप्ट किया था ताकि मेरा मुंह बंद रहे और फिर मेरे रियल फादर के मरने के बाद आपने खुद मीडिया को मेरी सच्चाई बता दी। चोई कहता है, मैंने किसी को कुछ नहीं बताया, उस आर्टिकल को छपवाने वाला मैं नहीं बल्कि तुम्हारा ये टीचर कैंग है। एरी कहती है, उसे इस बारे में कैसे पता चला? तब कैंग कहता है, दस साल पहले की बात है, एक मुजरिम जो अपनी सजा पूरी काट कर जेल से बाहर आया था, सिर्फ इसीलिए ताकि अपनी बेटी का बर्थडे सेलिब्रेट कर सके। लेकिन उस मुजरिम की वाइफ ने मुजरिम को ऐसा करने नहीं दिया और धक्के मारकर उसे घर से बाहर निकाल दिया। तब उस मुजरिम ने अपनी वाइफ के गुस्से को एक मासूम लड़की पर उतारते हुए उसका ऐसा हाल किया कि उसे कोई पहचान भी नहीं सका। पता है उस बेचारी लड़की की कुछ ही दिनों में शादी होने वाली थी। एरी कहती है, कहीं तुम उस लड़की की से तो नहीं। कैंग कहता है, मैं उस हत्यारे को माफ नहीं कर सकता, वो कितनी आसान मौत मरा, अब तुम्हें ही अपने उस क्रिमिनल फादर की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी। एरी कहती है, तुम्हारे कहने का मतलब मुझे चोई का मर्डर करना है? तब चोई कहता है, तुम किसी मुजरिम की बेटी नहीं हो, तुम मेरी बेटी हो। इतना कहते ही एरी जमीन में शूट करती है और चोई पर फिर से गन तान कर कहती है, मैं आज तक नहीं भूली कि तुमने मेरी मॉम को कैसे मारा था, मुझे बचपन से आज तक सब याद है, लेकिन मैंने नाटक किया कि मुझे कुछ याद नहीं। जानते हो क्यों? क्योंकि मुझे हमेशा डर लगा रहता था कि कहीं तुम मुझे भी ना मार डालो। इसे देख कैंग कहता है, इसमें कोई शक नहीं कि तुम्हारे अंदर उसी सीरियल किलर पार्क का खून है, कम ऑन इसे मार डालो। इसे सुन एरी अचानक से गन कैंग की तरफ पॉइंट कर लेती है। एरी कहती है, आप गलत हो, मैं कोई किलर नहीं हूँ, मैं सीक्रेटली आपसे प्यार करती थी, लेकिन आज मैं जान गई कि आपकी नज़रों में मैं किसी किलर से ज़्यादा और कुछ नहीं थी, इसलिए सबसे अच्छा यही रहेगा कि मैं खुद को ही ख़त्म कर लूँ। तो इसे सुन चोई जल्दी से अपनी हथकड़ी तोड़ता है। वहीं कैंग को भी अपनी गलती का एहसास होता है और अब ये दोनों ही एरी को एक साथ बचाने जाती हैं। इसी बीच वो गोली गलती से कैंग को लग जाती है। वहीं एरी बेहोश हो जाती है। मरते मरते कैंग कहता है, डैड मुझे माफ कर दीजिए। आगे चोई किसी तरह उस जगह से एरी को बाहर निकाल कर ले आता है। फिर कुछ सालों बाद हम चोई को उसी के जेल से बाहर निकलता देखते हैं। दरअसल चोई ने एरी को बचाने के लिए कैंग के मर्डर का इल्जाम खुद पर ले लिया था। बाहर आते ही चोई को उसकी बेटी एरी दिखती है, लेकिन चोई एरी को इग्नोर करके आगे बढ़ जाता है। तब एरी चोई के पीछे जाती है। अब एरी ने सच में चोई को माफ कर दिया था और अब इन दोनों का रिलेशन सच के बाप बेटी जैसा हो गया था। इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। तो होप है कि दोस्तों आपको ये मूवी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसे ही एक और मजेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।